हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel. Friends, हमने जब सिक्स महीने से लेके एक साल तक के बच्चे का स्वेटर स्टार्ट किया है, ये बैक पार्ट है। ये पार्ट वन में मैंने अपलोड कर दी है, इसकी वीडियो आपको चैनल पर मिल जाएगी। आज इसकी पार्ट टू है। आज इस वीडियो में हम देखेंगे इसकी फ्रंट साइड गला हम कैसे बनाएँगे और जो टोटल स्वेटर होता है वो हम इसी पार्ट में बना के दिखाएँगे आपको। फ्रंट के दो पीस, गले की बॉर्डर और ये जो मुद्दे का बॉर्डर है, ये half jacket है। तो इसको मैं दो पार्ट में डिवाइड कर दूँगी, एक मैंने अपलोड कर दी है और दूसरा मैं आज आपको बताने वाली हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं इसे कैसे बनानी है। देखिए फ्रेंड्स, ये जो हमने बैक पार्ट बनाई है, इसमें मैंने बॉर्डर पे 67 फंदे डाले थे। तो अगर हम फ्रंट ओपन बनाते हैं तो इसको हमें हाफ करना है। तो देखिए मैं आपको थोड़ा सा दिखा देती हूँ। इसमें मैंने दोनों पीस बना के रख ली है। पहले मैं आपको लेफ़्ट साइड का पल्ला दिखा देती हूँ। ये जो है, ये बॉडी का लेफ़्ट साइड का पल्ला है। ये इसमें मैंने जो है इसका हाफ करना है। इस तरीके से बॉर्डर के जो फंदे हैं इसका हाफ करना होता है फ्रंट पार्ट के दोनों पीस में। तो हमने पहले 67 फंदे डाले थे और इसमें हमें हाफ करना है। तो देखिए पहले जो है 67 का अगर हम हाफ करते हैं तो एक पल्ले में हमारा 34 फंदे होंगे और दूसरे पल्ले में हमारा 33 फंदे होंगे। तो हम क्या कर सकते हैं यहाँ पर, या तो आप एक फंदा माइनस कर दीजिए या आप एक फंदा इसमें प्लस कर दीजिए। तो मैंने यहाँ पर प्लस किया है, एक फंदा मैंने इसमें इसमें ले ली है। बैक साइड में 67 फंदे थे तो मैंने इसको एक फंदा इसमें लगा के फिर इसका हाफ किया है। तो मेरा जो है 68 फंदे को मैंने हाफ किया है। 68 फंदे का हाफ होता है 34 34 और प्लस हमारी यहाँ पर बटन पट्टी। तो मैंने यहाँ पर क्या किया है, 34 फंदे मैंने इसके हिसाब से यहाँ पर डाली है और चार फंदे मैंने एक्स्ट्रा डाले हैं बटन पट्टी के लिए। उसमें मैंने ये जो फंदे हैं बटन पट्टी के, ये मैंने आठ फंदों की बटन पट्टी बना ली। बाकी जितने भी फंदे हैं उसको मैंने डिज़ाइन के हिसाब से सेट कर दिया। मेरा जो डिज़ाइन है ये सिक्स सिक्स के मल्टीपल चलता है और लास्ट में आपको एक फंदा एक्स्ट्रा रखने होते हैं, तभी ये डिज़ाइन आपकी प्रोजेक्ट को इस तरह से एडजस्ट हो जाती है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने बॉर्डर के बाद कोई फंदा यहाँ पर इंक्रीज नहीं, नहीं किया है। तो इस पार्ट में भी हमें फ्रंट साइड के जो पल्ला है इसमें भी हमें सेम वैसे ही करनी है। हमने जितने भी फंदे डालने हैं बॉर्डर में हम डाल लेंगे। उसके बाद जितनी चौड़ाई हमने बैक साइड के पल्ले की रखी है बॉर्डर की, उतना ही हम फ्रंट पार्ट में रखेंगे। तो इस तरीके से मैंने दोनों पीस इस तरीके से मैंने बना ली है। ये देखिए टोटल मेरे जो है इस फ्रंट पार्ट के लेफ्ट साइड के पल्ले में अभी थर्टी एट फंदे हैं। थर्टी एट फंदों में से मैंने यहाँ पर आठ फंदों की बटन पट्टी बना ली और जितने भी फंदे हैं मेरे इसमें मैंने डिज़ाइन को सेट कर दिया है। और इस डिज़ाइन को मैंने बनाते हुए यहाँ तक की जो लेंथ है वो कंप्लीट कर ली है। बॉर्डर से लेके मुद्दे तक की जो लेंथ है वो मैंने कंप्लीट कर ली है। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमने इसको बना ली है। जब हमने यहाँ से सीधी तरफ़ से बनाते हुए आई है, वहाँ पर स्टार्टिंग में हमने बटन पट्टी बनाते हुए इसको बनाई है। आपको इस बात का ध्यान रखना है, बॉडी का जो दोनों पीस है वो बटन पट्टी अलग अलग बनती है, बस आपको डिज़ाइन को सेट करना पड़ता है। इस पल्ले में, बटन के पल्ले में जो है हमारी ये बटन पट्टी स्टार्टिंग से बनेगी और यहाँ पर हम बटन लगाएँगे, इसमें हम होल नहीं रखेंगे। तो इस तरीके से मैंने यहाँ तक की लेंथ बना ली है। इसका आप जो है अपने हिसाब से फंदे रख सकते हैं। जब हम इस तरीके से फंदे रखते हैं, जितने भी फंदे होते हैं उसका हाफ करके उसी में आपको दो चार फंदे डाल के फिर अगर आप बटन पट्टी बनाएँगे तो ये जो पल्ला है बिल्कुल सही नाप का बनेगा। क्योंकि जब हम बैक पार्ट के आधा फंदे हम फ्रंट पार्ट पे डालते हैं, उसके बाद हम बटन पट्टी के लिए अलग फंदे डालते हैं, तो उसका क्या होता है, बैक पार्ट के हिसाब से हमारी जो फ्रंट पार्ट है इसकी चौड़ाई ज़्यादा हो जाती है। तो इसलिए मैंने यहाँ पर इस तरीके से इसको सेट किया है। बाकी आप अपने हिसाब से फंदे रख सकती है। अब देखिए यहाँ पर हमें मुद्दा भी घटाना है और प्लस गले के लिए भी फंदे हमें घटाने हैं, क्योंकि हम यहाँ पर बी गला बनाएँगे, जैकेट में हम बी गला बनाएँगे। अगर आप गोल गला बनाना चाहती है तो आपको पहले मुद्दा घटाना होगा, उसके बाद आठ दस सिलाई बनाने के बाद गोल गले की कटिंग स्टार्ट करनी पड़ेगी। अब मैं यहाँ पर बी गला बनाऊंगी, तो बी गला का हम कैसे बनाएंगे, देखिए यहाँ पर सबसे पहले हम बटन पट्टी बनाएंगे। टोटल इस पल्ले में मेरे बटन पट्टी को साथ में लेते हुए थर्टी एट फंदे हैं इस इस वाले पार्ट में। तो देखिए हम पहले यहाँ पर बटन पट्टी बनाएंगे और यहाँ से ही हम गला स्टार्ट करेंगे सीधी तरफ से, और उसके बाद हम जब उल्टी सिलाई बनाते हुए आएंगे तब हम यहाँ पर मुद्दा घटाएंगे। तो पहले हम जो है बटन पट्टी इस तरीके से बनाएंगे। यहाँ पर हमारी बटन होल नहीं बनेगी, बटन होल हमारी राइट साइड के पल्ले में बनेगी। तो इस तरीके से हम पहले आठ फंदों की एक सीधा एक उल्टा करके बटन पट्टी बनाएंगे। देखिए इस तरीके से दो तीन चार पाँच छः सात आठ। ये देखिए आठ फंदों की हमारी बटन पट्टी है, दो चार छः आठ। अब देखिए यहाँ पर हमें फंदा भी घटाना है, तो हम क्या करेंगे, ये जो फंदा है इससे हम इस तरीके से ऐसे निकाल के इसको ऐसे पलट लेंगे ऐसे। इसके बाद देखिए इन दोनों को एक दो एक साथ लेंगे, ऐसे दोनों को एक साथ ले लिया और दो का एक कर देंगे। यहाँ पर हमारा एक फंदा कट गया। अब देखिए डिज़ाइन के हिसाब से इस रो को बनानी है, तो हम यहाँ पर डिज़ाइन नहीं डालेंगे क्योंकि हमारी जो सीधी साइड से फिर से यहाँ पर एक फंदा कटानी है, तो हम उनको आगे की तरफ लाएंगे। एक दो तीन, इन तीन फंदों को ऐसे उल्टा बना देंगे।
ऊन पीछे की तरफ़ ले जाएँगे। ये जो हमारा फली वाला फंदा है, इसे हम सीधा बना देंगे। फिर ऊन आगे की तरफ़ लाएँगे। ये जो दो फंदे ही यहाँ से हमारी डिज़ाइन स्टार्ट होगी, जो मैंने डिज़ाइन इस स्वेटर में डाली है। तो आप अपने हिसाब से डिज़ाइन अगर डाल रही है तो आप उस तरीके से बनाइएगा। तो इस तरीके से मैं इस सिलाई को कंप्लीट करके फिर उल्टी तरफ़ से आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, सीधी तरफ़ से हमने सिलाई कंप्लीट कर ली है। अब आ जाइए उल्टी तरफ़ से कटिंग की दूसरी सिलाई और मुद्दे की जो कटिंग है ये पहली सिलाई है इसकी। तो यहाँ पर हमें दो फंदे घटाने हैं क्योंकि हमने बैक पार्ट पे दो दो, एक की कटिंग की है मुद्दे में। तो अब हम यहाँ पर दो फंदे इस तरीके से घटाएँगे। पहले दो फंदों को एक साथ लेंगे, दो का एक कर देंगे, इस फंदे को इसमें लेंगे फिर से और इस तरीके से इन दोनों को लेके दो का एक कर देंगे। और डिज़ाइन के हिसाब से इस सिलाई को पूरा उल्टा उल्टा बनानी है। बाकी आठ फंदों की जो बटन पट्टी है उससे हमें एक सीधा एक उल्टा बनानी है। देखिए फ्रेंड्स, इस सिलाई को मैंने यहाँ तक बना ली है उल्टी सिलाई। अब यहाँ पर जो बटन पट्टी है इससे हम इस तरीके से एक सीधा उन आगे लाएँगे, एक उल्टा, फिर उन ले पीछे ले जाके एक सीधा, इस तरीके से इस रो को हम कंप्लीट कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, कटिंग की दूसरी सिलाई उल्टी तरफ़ से कंप्लीट हो चुकी है। अब आ जाइए सीधी तरफ़ से। यहाँ पर पहले हम बटन पट्टी बनाएँगे वैसे ही जैसे हमारी बटन पट्टी है। देखिए सात फंदों की, दो चार आठ फंदों की हमने बटन पट्टी बना ली। अब इस फंदे को ऐसे पलट लेंगे ऐसे, और यहाँ पर फिर से हम एक फंदा ऐसे दो का एक करके घटा देंगे। और ये जो डिज़ाइन के हिसाब से सीधी सिलाई है, तो देखिए इसको हम इस तरीके से सीधा बना देंगे और पूरी सिलाई हमारे डिज़ाइन के हिसाब से जाएगी। तो इस सिलाई को हम लास्ट तक बना लेंगे सीधा सीधा करके। देखिए फ्रेंड्स, मैंने सीधी सिलाई कंप्लीट कर ली है। अब आ जाइए उल्टी तरफ़ से। यहाँ पर हमें दो फंदे घटाने हैं, तो पहले हम दो का एक करेंगे इस तरीके से, फिर इस फंदे को इसमें लेंगे, दो का एक कर देंगे और पूरी सिलाई हम इस तरीके से इसको उल्टा उल्टा बनाते हुए लास्ट के आठ फंदे रहने तक इसको कंप्लीट कर लेंगे। और लास्ट के जो आठ फंदे हैं उसे आपको एक सीधा एक उल्टा बनाते हुए कंप्लीट करनी है, क्योंकि ये हमारी बॉर्डर की डिज़ाइन है। तो इस तरीके से मैं सिलाई को कंप्लीट कर लेती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, उल्टी सिलाई मैंने कंप्लीट करने के बाद सीधी तरफ़ से मैंने आठ फंदों की जो बटन पट्टी है उससे मैंने इस तरीके से बना ली है। अब देखिए फिर से यहाँ पर हमें एक फंदा घटाना है, तो इस फंदे को आपको जब हम फंदा घटाएँगे तो इसको इस तरीके से हम सीधा कर लेंगे, ऐसे करके पलट लेंगे। उसके बाद इन दोनों को लेके दो का एक कर देंगे ऐसे। इस तरीके से हमने दो का एक कर दिया। देखिए यहाँ पर लगातार हमने तीन फंदे घटाए तो इस तरीके से इसकी लुक आएगी। अब देखिए ये जो फली वाला फंदा है इसे छोड़ के इसके अगले ये जो फंदा है इसे हम ऊन आगे की तरफ़ ला के उल्टा फंदा बना देंगे ताकि डिज़ाइन की जो लुक है वो इस तरीके से आए। अब देखिए इस फंदे को हम सीधा बनाएँगे, उसके बाद यहाँ से फिर से हमारी डिज़ाइन स्टार्ट होगी। तो इस तरीके से डिज़ाइन बनाते हुए इस रो को मैं कंप्लीट कर लेती हूँ।
देखिए फ्रेंड्स, मैंने सीधी सिलाई कंप्लीट कर ली है। अब आ जाइए उल्टी तरफ़ से। हमारी यहाँ पर दो दो की कटिंग हो चुकी है। अब यहाँ पर हमें एक फंदा कटाना है तो इस तरीके से दो का एक करेंगे, कर देंगे इसको, ऐसे लेके दो का एक कर देंगे और पूरी सिलाई उल्टा उल्टा बनाते हुए लास्ट के आठ फंदे हम सीधा एक सीधा एक उल्टा बना के इसको कंप्लीट कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमारी जो मुद्दे की कटिंग है वो कंप्लीट हो चुकी है इस तरीके से और गले की भी हमने तीन फंदे घटा दिए। लगातार हमने तीन फंदे घटाए, आप देख सकते हो इसकी ऐसे ऐसे आएगी। अब देखिए फ्रेंड्स, हम बैक पार्ट में इसे इस तरीके से ऊपर की तरफ़ रखेंगे। बैक बैक पार्ट के ऊपर हम इस तरीके से इसको रखेंगे और बराबर बराबर हिस्से में इसको हम फिर से फंदे घटाएँगे। हमने लगातार फंदे इसलिए घटा दिए ताकि गले की जो शेप है थोड़ा अच्छे से आ जाए, बी शेप जो है वो अच्छे से आ जाए, इसलिए मैंने यहाँ पर लगातार तीन फंदे यहाँ पर घटा दिए सीधी तरफ़ से। और मुद्दे की है, हमने वही कटिंग की है जो हमने बैक साइड में की है, दो दो एक। अब देखिए यहाँ पर या तो आप दो सिलाई की गैपिंग दीजिए, उसके बाद एक फंदा घटाइए, या फिर आप चार सिलाई की गैपिंग देके एक फंदा घटा सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। आपको फंदे उतना ही घटाने हैं जितने हमने एक्स्ट्रा फंदे जो होते हैं बैक बैक पार्ट के जो शोल्डर के फंदे इसे छोड़ के जितने भी फंदे आपके यहाँ पर बचेंगे, मैं आपको गिन के भी बता देती हूँ। देखिए, दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह। सोलह फंदे हमारे जो शोल्डर के हो वो दो, चार, छः, आठ आठ फंदे हमारे बटन पट्टी, इसे हम छोड़ के फिर काउंट करेंगे। दो, चार, छः छः फंदे हैं तो हमारी जो है चार सिलाई के बाद अगर हम एक एक फंदा घटाएँगे तो इसकी जो शेप है बहुत अच्छे से आ जाएगी और लेंथ भी कंप्लीट हो जाएगी। जहाँ तक हमने फंदे घटाने हैं, अगर हम चार सिलाई के बाद एक एक फंदा घटाएँगे तो यहाँ तक बुनाई हमारी हो जाएगी। तो इसी तरीके से आपको हिसाब लगाना है कि आपके जितने भी फंदे हैं उससे आप शोल्डर के फंदे निकाल लीजिए और बटन पट्टी के फंदे साइड में रखे, बीच में जितने भी फंदे होंगे आपके उतने आपको डिवाइड करना है। या तो आप दो सिलाई के बाद कंप्लीट कीजिए, एक फंदा घटाइए, या फिर चार सिलाई के बाद एक फंदा घटाइए। तो इसकी लेंथ आपको डिपेंड करता है आपकी बैक पार्ट में शोल्डर की लंबाई कितनी है, उसके हिसाब से आपको फंदे घटाने हैं। तो इस तरीके से मैं यहाँ पर चार सिलाई की गैपिंग दूँगी डिज़ाइन के हिसाब से। उसके बाद मैं एक एक फंदा घटाते हुए इसकी लेंथ में पूरा कंप्लीट करके फिर मैं आपको बॉडी का जो राइट साइड का पल्ला है उसे बना के दिखाती हूँ। तो पहले मैं इसको कंप्लीट कर लेती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसकी कटिंग कंप्लीट कर ली है। यहाँ से मैंने देखिए चार चार सिलाई के बाद एक एक फंदा कटाया है तो मेरी जो लेंथ है यहाँ तक कंप्लीट हो चुकी थी। उसके बाद मेरी कटिंग कंप्लीट हो चुकी थी, जो जितने फंदे थे वो कंप्लीट हो गए थे। और मेरे दो चार सिलाई जो है बाकी था उसको मैंने ऐसे ही बटन पट्टी के साथ इस तरीके से डिज़ाइन डालते हुए बना ली है। और लास्ट मैंने यहाँ पर ये देखिए यहाँ पर डिज़ाइन डालने के बाद उल्टी सिलाई बना ली है। एक सिलाई डिज़ाइन की और उल्टी सिलाई एक, तो मेरा यहाँ पर दो सिलाई है। और बैक साइड में भी मैंने ऐसा ही किया है, एक सिलाई डिज़ाइन डाली है और दूसरी सिलाई जो है उल्टा उल्टा बना ली है। जब हम इसको इस तरीके से आपस में जॉइंट करेंगे शोल्डर को तो ये जो गैपिंग है बीच में सिर्फ़ इस तरीके से आएगी, ऐसे। तो इसलिए मैंने दोनों का हाफ़ हाफ़ रखा है और जब हम इसको जॉइन करेंगे तो दोनों मिलके फुल डिज़ाइन जो है वो दिखेगी। अब देखिए हमारी बॉडी की जो लेफ़्ट साइड का पल्ला है ये तो कंप्लीट हो चुकी है। अब आ जाए इसकी राइट साइड के पल्ले में, जहाँ पर हमने उतने ही फंदे लिए हैं जितने हमने लेफ़्ट साइड के पल्ले में लिए थे। देखिए यहाँ पर मैंने टोटल थर्टी एट फंदे डाल दिए हैं, जिसमें मेरी डिज़ाइन यहाँ तक जो है सेटिंग हो गई है डिज़ाइन की, यहाँ तक हमारी सेटिंग हो चुकी है और आठ फंदों की ये बटन पट्टी है। तो सेम इसी में इतना ही फंदे डालेंगे जितना हमने लेफ़्ट साइड के पल्ले में डाला है। सेम इतना ही फंदे डालनी है और डिज़ाइन को ऐसे सेट कर लेनी है। ये 600 के फंदों की डिज़ाइन है तो इस हिसाब से बनानी है। उसके बाद देखिए फंदे डालने के बाद मैंने उल्टे हाथ से फंदे डाले हैं। मैंने हर बार आपको बताई है मैं उल्टे हाथ से फंदे डालती हूँ तो मेरा जो एक सिलाई है वो बेसिक उल्टी तरफ़ से उल्टा उल्टा बनाया जाती है। उसके बाद मैं इस बॉर्डर डिज़ाइन को स्टार्ट करती हूँ, जो भी बॉर्डर मैं इसमें डालती हूँ तो उस हिसाब से मैं इसको बनाती हूँ। उसके बाद देखिए दो सिलाई मैंने सीधा उल्टा बना ली है। इस तरीके से एक सीधा एक उल्टे का जो है बॉर्डर मैंने बनाई है दो सिलाई। उसके बाद मैंने यहाँ पर बटन होल बनाई है। मेरा जो बटन है वो थोड़ा बड़े साइज़ का है, मैं आपको दिखा देती हूँ। तरीके का जो बटन है सेम कलर की मेरे पास बटन है तो इस साइज़ का बटन होल मैंने यहाँ पर बनाई है, यहाँ पर, इसलिए मैंने यहाँ पर जो है थोड़ा बड़ा बटन लगाई है। उसके बाद मैंने थोड़े से गैपिंग में एक और फंदा जो है सॉरी एक और होल मैंने रखा है यहाँ पर। उसके बाद फिर यहाँ पर एक होल रखा है। अब मैं यहाँ पर लास्ट एक का होल बनाऊँगी जो मैं आपको बताऊँगी जब हम मुद्दे की कटिंग करेंगे और गले के जो फंदे हैं वो घटाएँगे। तो अब देखिए, जब हमने लेफ़्ट साइड का पल्ला बनाया, तब हमने जो है उल्टे साइड से मुद्दा घटाया। यहाँ से उल्टी तरफ़ से जब सिलाई बनाते हुए यहाँ पर हमने मुद्दा घटाया। अब राइट साइड का पल्ला है बॉडी का तो अब हम यहाँ से सीधी साइड से फंदे घटाएँगे। ये देखिए, अब यहाँ से स्टार्ट होगी मुद्दे की कटिंग। देखिए इस तरीके से और डिज़ाइन की सिलाई जाएगी यहाँ से। तो पहले हम दो फंदे कटाएँगे इस तरीके से, एक, दो। अब देखिए यहाँ पर डिज़ाइन की है तो ये जो तीन फंदे हैं इनको हम ऊन आगे की तरफ़ लाके उल्टा बना देंगे, ऊन पीछे ले जाएँगे। ये जो फली वाला फंदा है इसे हम सीधा बनाएँगे, ऊन आगे की तरफ़ यहाँ से डिज़ाइन डालते हुए हम से लेके यहाँ तक डिज़ाइन डालते हुए कंप्लीट कर लेती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैंने डिज़ाइन डालते हुए यहाँ तक बना ली है। अब मेरी डिज़ाइन एक यहाँ से स्टार्ट होगी। ये जो फली वाला फंदा है ये मैंने सीधा बना लिया है, मैं आपको पास से दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये जो फली वाला फंदा है ये मैंने सीधा बना लिया। अब यहाँ से फिर से मेरी डिज़ाइन बनेगी। ये जो दो फंदा है इससे दो का एक करना है और इसमें दो, एक में से तीन फंदा बनाना है। तो मैं यहाँ पर गला कटाऊंगी, गला मैं सीधी तरफ से कटाऊंगी। तो मैं ये जो तीन फंदे हैं इनको मैं इस तरीके से उल्टा बना दूंगी, एक दो तीन।
यहाँ पर मैं डिज़ाइन नहीं डालूँगी, इस तरीके से उल्टा बना दूँगी। उसके बाद देखिए ये जो दो फंदे हैं इनको हम इस तरीके से आगे तक, इस तरीके से आगे से सिलाई डालेंगे, ऐसे उन पीछे ले जाएँगे। ये जो दो फंदे हैं इसको हम इस तरीके से आगे से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। ये हमारा गला जो है भी गले की कटिंग हो रही है। इस तरीके से हम इसको घटा देंगे। उसके बाद एक दो तीन, ये जो सीधा फंदा है इसे हम सीधा बनाएँगे। उन आगे की तरफ एक फंदा उल्टा, दो उन पीछे की तरफ एक फंदा सीधा। अब हम यहाँ पर बटन होल बनाएँगे। जैसे मैं बनाती हूँ वैसे के लिए मैं आपको वैसे ही बता रही हूँ, नहीं तो आप अपने हिसाब से इसको बना सकते हैं। तो देखिए ये जो दो फंदे हैं इनको हम ऊन आगे की तरफ ला के दो का एक कर देंगे। उसके बाद इस फंदे को इस सिलाई में लेंगे यहाँ पर और इन दोनों को मिला के ऐसे थोड़ा टाइट करके दो का एक कर देंगे। ये जो सीधा फंदा है ऊन पीछे ले जाएँगे, एक फंदा सीधा बनाएँगे, ऊन आगे लास्ट वाले फंदे को उल्टा। तो ये हमारी बटन होल यहाँ पर बन गई। अब देखिए उल्टी तरफ से पहला फंदा इस तरीके से उतारेंगे, आप चाहे तो बना सकते हैं सीधा। फिर ये जो उल्टा फंदा है इसे हम उल्टा बनाएंगे, ऊन पीछे ले जाएंगे। ये जो सीधा फंदा, ये सीधा फंदा बनेगा। ये देखिए इस तरीके से इसे हम सीधा बनाएंगे। अब हमने जो सीधी तरफ से फंदे घटाए, यहाँ पर हमें फंदे डालने हैं। तो देखिए ऊन को इस तरीके से उंगली में लेंगे, ऐसे करके इसमें एक फंदा डाल लेंगे, एक, फिर से उनको इस तरीके से लेंगे ऐसे करके और इसमें डाल लेंगे दो। तो दो फंदे हमने घटाए, दो ही फंदे हमारे यहाँ पर हो गए। तो देखिए यहाँ पर हमें डिज़ाइन भी देखनी है, जो हमने बॉर्डर की डिज़ाइन डाली है वो जो है वो सीधा, फिर उल्टा, फिर सीधा, फिर उल्टा, फिर सीधा, और ये वाला फंदा आपको दिखेगी ये उल्टा। इसे हम ऊन आगे की तरफ लाके इस तरीके से उल्टा बना देंगे, ऊन पीछे ले जाएंगे। ये जो फंदा है इसे हम सीधा बना देंगे। अब हमारी गले की कटाई है, आप चाहे तो गला यहाँ पर से कटा सकती है। मैंने सीधी तरफ से एक फंदा कटा दिया तो मैं यहाँ पर फंदा नहीं कटाऊंगी। अब मैं इस सिलाई को पूरा उल्टा उल्टा बनाते हुए कंप्लीट कर लूँगी। ऊन आगे की तरफ लाएंगे और इस सिलाई को हम पूरा उल्टा उल्टा बनाते हुए इस तरीके से जाएंगे। देखिए फ्रेंड्स उल्टी सिलाई हमने कंप्लीट कर दी है। अब आ जाइए सीधी तरफ से, यहाँ पर हमें फिर से दो फंदे कटाने हैं इस तरीके से, एक दो, दो फंदे हमने कटा दिए। पूरी सिलाई यहाँ से लेके ये फ्रेंड्स सीधी तरफ से मैंने यहाँ से लेके यहाँ तक दो फंदे रहने तक मैंने इसको बना ली है। ये जो लास्ट दो फंदा है इसे हमें यहाँ पर घटाना है गले के लिए। देखिए दो चार छः आठ, आठ फंदे हमारे बटन पट्टी के, और इन दोनों को हम इस तरीके से घटा देंगे। गले के लिए हमें फंदा घटाना है तो इस तरीके से लेंगे और दो का एक कर देंगे ऐसे। और ये फंदा सीधा है बटन पट्टी का, इसे हम सीधा बनाएंगे। ऊन आगे एक फंदा उल्टा, ऊन पीछे एक फंदा सीधा, ऊन आगे। और यहाँ पर थोड़ा सा आपको ध्यान से बनाना है क्योंकि हमने यहाँ पर फंदे जो है उंगली में लपेट के बनाया तो ये थोड़ा टाइट रहेगा। तो इसको हम ऐसे लेंगे और उल्टा बनाएंगे इससे।
उन पीछे ले जाएँगे। इस फंदे को भी थोड़ा ध्यान से, ये आपकी बिल्कुल गिरना नहीं चाहिए, सलाइयों से इस तरीके से लेनी है और इससे सीधा बना देनी है। ऊन आगे इससे उल्टा बनाएँगे, ऊन पीछे सीधा, फिर ऊन आगे सिलाई को उल्टा। इस तरीके से हमें बटन कांच बनानी है, बटन होल बनानी है ऐसे। अगर आपके छोटे बटन हैं तो आप यहाँ पर एक फंदा जाली डालते हुए घटा सकते हैं, उससे आपके छोटे बटन एडजस्ट हो जाएगी। अगर आपके थोड़े बड़े बटन हैं तो आप यहाँ पर दो फंदे भी घटा सकते हैं। इस तरीके से थोड़ा होल जो है बड़ा बनेगा। बहुत ही सुंदर लगती है इस तरीके से होल बनाना और बहुत ही आसान है ये। अब देख सकते हो मैंने बराबर बराबर करके चार होल यहाँ पर बना दी है, चार बटन्स मेरे लगेंगे। अब देखिए ये उल्टी साइड है, बटन पट्टी के आठ फंदे हम जैसे है वैसे ही बनाएँगे और इस सिलाई को पूरा उल्टा उल्टा बनाते हुए कंप्लीट कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, उल्टी सिलाई मैंने कंप्लीट कर ली है। अब आ जाइए सीधी तरफ से, यहाँ से हमारी गला जो है वो घटना स्टार्ट हो चुकी है। अब यहाँ पर हमें एक फंदा घटाना है मुद्दे के लिए, तो पहला फंदा ऐसे उतार के इसको ऐसे गिरा देंगे, तो एक फंदा घट गया। ये जो फली वाला फंदा है इसे हम सीधा बनाएँगे इससे। अब यहाँ से डिज़ाइन स्टार्ट होगी, जो मैं डिज़ाइन बता रही हूँ इस हिसाब से स्टार्ट होगी। दो का एक करेंगे, एक में से तीन फंदा बनाएँगे, दो का एक कर देंगे, उन पीछे ले जाके एक सीधा। इस तरीके से डिज़ाइन डालते हुए मैं लास्ट दो फंदे रहने तक इससे बना लेती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इस सिलाई को लास्ट तक, ये देखिए दो फंदे रहने तक इसको बना ली है। अब यहाँ पर हमें गला कटाना है, दो का एक करना है इस तरीके से, ऐसे कर देंगे। और जैसे बटन पट्टी है वैसे ही इस सिलाई को बनाते हुए कंप्लीट करने के बाद उल्टी सिलाई से हम बटन पट्टी के फंदे जैसे है वैसे बनाएँगे और उल्टे उल्टे पूरी सिलाई बनाते हुए कंप्लीट कर लेंगे उल्टी तरफ से। देखिए फ्रेंड्स, हमने मुद्दे की कटिंग कंप्लीट कर ली है। दो दो एक हमने घटा दिया। उसके बाद तीन फंदे लगातार हमने गले के लिए घटाए, हाथ से तीन फंदे हमने घटाए। अब देखिए जैसे हमने राइट लेफ्ट साइड के पल्ले में यहाँ पर क्रिया किया है, इससे हम वैसे ही करेंगे। यहाँ पर हमने तीन फंदे लगातार घटा दिए। उसके बाद चार सिलाई जो है प्लेन डिज़ाइन डालते हुए कंप्लीट की है। उसके बाद एक फंदा घटाया है। जैसे डिज़ाइन है वैसे ही डालते हुए हमने गला घटाया है। चार सिलाई की गैपिंग दी, एक फंदा घटाया, फिर चार सिलाई की गैपिंग, एक फंदा घटाया। तो वैसे ही हम इस पल्ले में भी करेंगे, चार सिलाई बनाएँगे, उसके बाद एक फंदा घटाएँगे, फिर चार सिलाई बनाएँगे और एक फंदा घटाएँगे, जब तक कि हमारे शोल्डर के सोलह फंदे ना रह जाए तब तक। अगर आपके जो है फंदे कटने के बाद लेंथ कंप्लीट नहीं होती है, लेंथ आप अपने जो डिज़ाइन है उस हिसाब से बनाते हुए कंप्लीट कर सकते हैं। तो इसको मैं कंप्लीट करके फिर मैं शोल्डर जोड़ना बताती हूँ। पहले मैं इसको कंप्लीट कर लेती हूँ।
देखिए फ्रेंड्स, मैंने इस साइड के पल्ले को इस तरीके से कटिंग कर ली है और इसकी लंबाई भी मेरी कंप्लीट हो चुकी है। ये देख सकते हैं आप, दोनों को एक साथ हम रखेंगे ऐसे, इस तरीके से। ये पूरी लंबाई इसकी कंप्लीट हो गई है। अब हम इसकी शोल्डर जोड़ेंगे। शोल्डर जोड़ने के लिए हमें बैक साइड की पल्ले को नीचे रखना है इस तरीके से, सीधा करके जो है इस तरीके से रखेंगे। ये जो सीधी साइड है ये हमारी अपनी तरफ होनी चाहिए। और एक फ्रंट का पीस लेंगे, ये पीस ये जो है इस तरीके से ऐसे उल्टा करेंगे, मतलब जो सीधी साइड है ये हम इस तरीके से नीचे की तरफ रखेंगे ऐसे, और इस पल्ले को भी हम ऐसे उल्टी साइड जो है ऊपर की तरफ और सीधी साइड अंदर की तरफ ऐसे। अब देखिए यहाँ पर हमें शोल्डर जोड़ना है। शोल्डर हम एक एक करके जोड़ेंगे, जिसके लिए हमारी जो नोक है वो एक यहाँ पर है और दूसरा यहाँ पर। अब हम एक अलग से सिलाई लेंगे इस तरीके से, और ये जो फंदे है इस वाले पल्ले की फ्रंट साइड के जो लेफ़्ट साइड का पल्ला है ये है, इससे हम अब इस तरीके से, तो मैं इसको बिना बुने उतार लेती हूँ। उसके बाद देखिए इस तरीके से उतार लेती हूँ। पहले इसको बिनना नहीं है, इसको ऐसे ही एक एक करके उतारते जानी है ऐसे, ताकि हमारी जो नोक है सिलाई की वो दोनों एक साइड आ जाए। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको इस तरीके से बिना बुने उतार ली है और धागा हमारा जो ये है इसको कट नहीं करना है, इसकी हमें फिर गले के लिए बॉर्डर बनानी है। तो अब हम इस तरीके से इसको रखेंगे। और हमने बैक साइड जब बनाई थी तब हमने यहाँ पर धागा थोड़ा लंबा करके कट कर दिया था ताकि हमारी शोल्डर की जो बिनाई है वो हो जाए। इसलिए देखिए फ्रेंड्स, इतना हमने कट कर दिया हमारी शोल्डर के फंदे को उतारने के लिए। अब देखिए यहाँ पर हम इसको ऐसे करेंगे और दोनों सिलाइयों को बराबर कर लेंगे ऐसे। फिर हम यहाँ से फंदे उतारना स्टार्ट करेंगे। जैसे भी आपको इजी लगता है आप वैसे फंदे उतार सकती है। मैं जैसे उतारती हूँ मैं आपको वैसे ही दिखा रही हूँ। पहला हम ये जो आगे की सिलाई है यहाँ से एक फंदा लेंगे, ऐसे सीधा करके इसको ऐसे लेंगे और पीछे की सिलाई से एक फंदा ऐसे सीधा लेंगे। दोनों को इस तरीके से हम सीधा बना लेंगे। ऐसे सीधा बना के ये जो दो फंदे हमने लिए इसको हम ऐसे उतार देंगे। उसके बाद फिर से आगे की सिलाई से एक फंदा सीधा लेंगे और पीछे की सिलाई से एक फंदा हम सीधा लेंगे, दोनों को सीधा बनाएंगे और दोनों फंदों को ये जो सिलाई की फंदे हैं इनको हम ऐसे उतार देंगे। उसके बाद ये जो पहला वाला फंदा है इससे हम दूसरे के ऊपर से ऐसे गिरा देंगे। फिर से देखिए फ्रेंड्स, दो फंदों को हम एक साथ इस तरीके से सीधा बनाएंगे, एक यहाँ से एक यहाँ से, ऐसे सीधा इसको उतार के ये जो पहला फंदा है इसको ऐसे गिरा देंगे। इसी तरीके से हमें फंदे को उतारनी है दोनों साइड के शोल्डर के फंदे को ऐसे।
आपको थोड़ा ध्यान से यहाँ पर करनी है, एक भी फंदा आपकी गिरनी नहीं चाहिए सिलाइयों से। सभी फंदों को ऐसे आपको बिना, बिनाई करते हुए जानी है। इस तरीके से मैं उतार लेती हूँ। यहाँ से लेके बटन पट्टी के फंदे आठ फंदे छोड़ के यहाँ तक मैं इसको उतार लेती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैंने फंदे को उतार दी है। अब देखिए यहाँ पर यहाँ पर हमें ये जो फंदा है इसको ऐसे करके हमने बटन पट्टी शोल्डर के जो फंदे है जॉइंट कर लिए और बटन पट्टी के फंदे यहाँ पर है। तो अब हम इसको यहाँ पर बाइंड ऑफ कर देंगे। इस वाले फंदे को इसके अंदर से ऐसे निकाल लेंगे, ऐसे इसको निकाल के गांठ लगा देंगे। और एक्स्ट्रा धागा जितने भी है आपके, इसको आप सिलाइयों से, सुई से या क्रोशिया से अंदर ले लीजिए। इसकी फिनिशिंग इस तरीके से आएगी। मैं आपको सीधी तरफ से भी थोड़ा सा दिखा देती हूँ ऐसे, ये देखिए। अब हम दूसरा शोल्डर ज्वाइन करेंगे और ये जो बटन पट्टी के धागे हैं इसको हमें ऐसे ही छोड़ देनी है। अब देखिए दूसरा शोल्डर हम कैसे ज्वाइन करेंगे। पहले इसको हम ऐसे सीधा करके लेंगे और इसके ऊपर इसको उल्टा करके ऐसे रखेंगे सीधी साइड अंदर की तरफ। इसको रखने के बाद ये देखिए इसकी दोनों पॉइंट जो है एक की इधर है और एक की इधर है। अब हम ये जो फ्रंट साइड के पीस है इसके फंदे हम बिना बुने उतारते हुए यहाँ तक आ जाएंगे। लास्ट के आठ फंदे रहने तक इसको हम ऐसे यहाँ तक बिना बुने उतार लेंगे। उसके बाद इसकी शोल्डर जो है वो आपस में जॉइंट कर देंगे। फिर मैं आपको इसको दिखाती हूँ, पहले इसको जॉइंट कर लेती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैंने दोनों शोल्डर जॉइंट कर ली है। इस तरीके से दोनों शोल्डर जॉइंट होगी। उसके बाद ये जो बटन पट्टी के फंदे हैं इसको हमें बनाते हुए यहाँ हाफ यहाँ तक एक उंगली की गैप रख के इसको बनानी है दोनों साइड की बटन पट्टी को। इसकी जो धागा है बटन पट्टी की ये इस तरफ है, तो हम क्या करेंगे यहाँ से बिना बुने एक सिलाई में इसको फंदे को उतार के फिर इसकी स्टार्टिंग करेंगे। उसके बाद इससे बनाते हुए यहाँ तक आ जाएंगे। उसके बाद जब हम इस वाले पट्टी को बनाएंगे तो यहाँ पर हमें अलग से ऊन लगा के यहाँ से जॉइंट करना है। इस तरफ से आपको जॉइंट नहीं देनी है क्योंकि ये जो गले की बॉर्डर है ये सीधी तरफ से आएगी और ये यहाँ अगर हम इसको जॉइंट करेंगे तो सिलाई में ये दब जाएगी तो वो नहीं दिखेगी। तो आपको इस तरफ से इसको जॉइंट करनी है। ये जो शोल्डर हमने जोड़े हैं यहाँ इसको अलग धागा लगा के इसको जॉइंट करके फिर एक सीधा एक उल्टा बनाते हुए यहाँ हाफ बना लेनी है। तो इसको मैं यहाँ से लेके यहाँ तक बिन लेती हूँ दोनों साइड के पट्टी को। बीच में आपको एक उंगली की गैप देनी है, ज़्यादा इसको गैप नहीं देनी है और ना ही ज़्यादा इसको बनानी है। एक उंगली की गैपिंग आपको इसमें रखनी है ताकि गले की जो बॉर्डर है वो अच्छे से फिटिंग आ जाए। तो इसको मैं पहले बना लेती हूँ, फिर मैं आपको जो मुद्दे की जो बॉर्डर है आर्म होल की वो बना के दिखाती हूँ।
देखिए फ्रेंड्स, मैंने गले की जो बॉर्डर है वो बना ली है इस तरीके से। यहाँ से मैंने इस पट्टी को बनाई है और यहाँ से मैंने धागा जॉइंट करके इस पट्टी को बना ली है और बीच में मैंने एक उंगली का इसमें गैप दिया है। तो अब मैं इस फंदे को उतारूंगी। आप चाहे तो इस फंदे को ऐसे ही उतार के फिर सुई से इसको सिलाई कर सकती हैं या फिर आप सिलाइयों से भी इसे जो है बंद कर सकती है, वो आपके ऊपर है, आपको जैसे भी इजी लगे आप वैसे कर सकती है। तो पहले देखिए यहाँ पर मुझे सिलाइयों से मैं इसको बंद करूँगी। तो इस पर क्या करना है, देखिए इस तरीके से एक नोक हमारी सिलाई की इस तरफ है और एक नोक सिलाई की दूसरी तरफ है। तो हम इसको यहाँ से घटाना स्टार्ट करेंगे। इस वाले सिलाई से इसको हम बाइंड ऑफ करेंगे। तो इस वाले सिलाई की जो फंदे है इसको हम ऐसे बिना बुने उतार लेंगे। ये जो धागा है ये हमारी इस तरफ ही होनी चाहिए, इस तरफ ना आए, इसका आपको ध्यान रखना है। इस तरीके से हम इसको बिना बुने उतार लेंगे। अगर हम दोनों धागा जो है एक तरफ लाएंगे तो हमारी जो सिलाई है वो ये अच्छे से फिनिशिंग के साथ नहीं आएगी। अब दोनों पॉइंट मेरी इस तरफ है तो यहाँ से मैं इसको बाइंड ऑफ करूँगी। तो इन दोनों को ऐसे मिला लूँगी ऐसे, और फिर इसको देखिए ऐसे करके दोनों सिलाई को हम बराबर कर लेंगे फंदे को। और जैसे भी आपको इजी लगे आप वैसे इसको फंदे को उतार सकती है। तो इस तरीके से मैं एक फंदा इसका, एक फंदा दूसरा सिलाई का लूँगी। और इस बात का आपको ध्यान रखना है, जब आप इसको इस तरीके से बाइंड ऑफ करेंगे तो आपकी जो उल्टी साइड है वो ऊपर की तरफ होनी चाहिए और सीधी साइड अंदर की तरफ होनी चाहिए, नहीं तो ये जो जॉइंट हम करेंगे ये सीधी तरफ से दिखेगी, बिल्कुल भी अच्छी नहीं दिखेगी। तो इसलिए हम इसको उल्टी साइड से ज्वाइन करेंगे। तो इसको मैं बाइंड ऑफ कर लेती हूँ। मैंने बाइंड ऑफ करना आपको बता दी है, जिसमें मैंने आपको शोल्डर जोड़ना बताई है, वैसे ही मैं इसको उतारूंगी। तो मैं इसको पहले उतार लेती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से मैंने इसको बंद कर ली है। अब इस धागे को फंदे में से ऐसे निकाल देंगे ऐसे, और इस वाले धागे को लेके एक गांठ लगा लेंगे ताकि ये बिल्कुल अच्छे से फिट हो जाए ऐसे। अब देखिए यहाँ से हमें सिलाई करनी है। सुई में हम यही धागा डाल लेंगे, एक तरफ का इस, इस धागे से एक तरफ का सिलाई कर लेंगे और इस धागे से एक तरफ का, तो दोनों इस तरीके से रखेंगे और उल्टी साइड से सुई में धागा डाल के इसको सिलाई कर लेंगे। तो पहले मैं यहाँ से इस तरफ का सिलाई कर लेती हूँ, फिर मैं यहाँ से इस तरफ का सिलाई करूँगी। तो पहले मैं इसको कर लेती हूँ। ये फ्रेंड्स, सुई में हमने धागा डाल ली है। अब हम इसको सिलाई करेंगे। थोड़ा सा मैं आपको दिखा देती हूँ तब ताकि आपको आसानी हो। देखिए ऐसे करके हम लेंगे और यहाँ से एक फंदा इस तरीके से लेंगे। आपको थोड़ा सा इसको ऐसे रख के फिर यहाँ से लेनी है एक फंदा और पीछे वाले पल्ले का जो बैक साइड का पल्ला है यहाँ से एक इस तरीके से लेनी है। आपको चेन दिखेगी, आपने जो फंदे कटाए हैं वो चेन दिखेगी, उसके अंदर से ऐसे डाल के ऐसे सिलाई कर लेनी है। तो पहले मैं इसको यहाँ से सिल लेती हूँ।
देखिए फ्रेंड्स, मैंने सिलाई कर ली है इस तरीके से और फ्रंट साइड से इस तरीके से दिखेगी। तो अब देखिए हम इसकी जो है बाजू के लिए फंदे उठाएँगे जैकेट की। देखिए फ्रेंड्स, ये जो हमने आर्म होल की कटिंग की है यहाँ से यहाँ तक हम फंदे उठाएँगे, उसके बाद यहाँ से यहाँ तक उतने ही फंदे उठाएँगे जितने हमने इस साइड उठाई है। तो मैं आपको थोड़ा सा उठा के फिर गिन के बता देती हूँ। पहले हम इसको इस तरीके से उल्टा करके रखेंगे, उसके बाद जिस सिलाई को से आपको फंदे उठाने हैं वो आप उठा सकती है। दस नंबर से नौ नंबर से अगर आप उठाना चाहती है तो आप नौ नंबर से भी उठा सकती है या फिर आप दस नंबर का सिलाई यहाँ पर यूज़ कर सकती है। तो पहले हमने जहाँ से मुद्दा घटाया, ये देखिए यहाँ से हमने मुद्दा घटाया, तो यही से पहले हम इसको गांठ लगा के इस तरीके से फंदे उठाएँगे। देखिए यहाँ से हम फंदे उठाएँगे। फंदे आप इस तरीके से उठाइएगा। देखिए इस तरीके से ये जो सीधी साइड है वो अपनी तरफ होनी चाहिए और ये जो उल्टी साइड है वो उस तरफ होनी चाहिए, तभी आपके फंदे आराम से उठेंगे। जो गांठ गांठ आएगी फंदे उठाने टाइम वो आपके पीछे की तरफ रहेगी। तो इस तरीके से हमने सिलाई को डाला, एक फंदा उठाया, इसके पास वाले में जो फंदा है यहाँ पर डालेंगे सिलाई को, एक फंदा उठाएँगे, इसके पास वाले में यहाँ पर डालेंगे, एक फंदा उठाएँगे। इसी तरीके से हमें ये जो चेन आपको दिख रही है, देखिए यहाँ पर जो चेन दिख रही है, एक एक चेन में आपको फंदे उठाते हुए यहाँ तक शोल्डर जहाँ हमने ज्वाइन की यहाँ तक उठा लेनी है। तो पहले मैं इसको यहाँ तक उठा के फिर मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से मैंने मुद्दे से लेके शोल्डर तक यहाँ तक फंदे उठा लिए है। अब यहाँ से उतने ही फंदे उठाएँगे जितने हमने यहाँ पर उठाए। यहाँ पर आपको जो है तीस से बत्तीस फंदे उठाने हैं। यहाँ पर भी आपको वही तीस से बत्तीस फंदे इस साइड उठाने हैं। टोटल हमारे साठ के आसपास, उसके ऊपर अगर दो चार फंदा अगर ऊपर नीचे हो जाए तो उससे फ़र्क नहीं पड़ता। आपको जो है इतना फंदा उठाना है जितना आपने बैक साइड के पल्ले में डाली है। कम से कम यहाँ पर मैंने जो है सिक्सटी सेवन फंदे डाले हैं, तो यहाँ पर मैं कम से कम सिक्सटी, सिक्सटी टू या सिक्सटी थ्री जितना भी मेरा इजीली उठ जाता है उतना मैं उठा लूँगी। उसके बाद मैं एक सीधे एक उल्टे का बॉर्डर बनाऊँगी। तो पहले मैं इसको कंप्लीट करके फिर बॉर्डर स्टार्ट करके दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैंने टोटल फंदे यहाँ पर उठा लिए हैं। अब देखिए यहाँ पर बॉर्डर स्टार्ट करूँगी। बॉर्डर में वही डालूँगी जो मैंने पल्ले में डाली है, एक सीधे एक उल्टे का। तो इस तरीके से मैं पहले फंदा इस तरीके से सीधा बनाऊँगी, ऊन आगे की तरफ एक फंदा उल्टा, ऊन पीछे एक फंदा सीधा। इस तरीके से इस बॉर्डर को बनाते हुए कंप्लीट करेंगे। उल्टी साइड से जो फंदा जैसा दिखेगा वैसा ही आपको बनानी है। उसके बाद जो है इसकी चौड़ाई आपको जितनी चाहिए आप उतना बना लीजिए। पहले मैं इसको कंप्लीट करके फिर मैं आपको रो के हिसाब से बता दूंगी। ये उल्टी साइड से मेरी पहली रो जा रही है, इसे काउंट करेंगे। फिर दूसरी तरफ से सीधी तरफ साइड से जो रो आएगी उसे भी काउंट करेंगे। इस तरीके से काउंट करते हुए मैं इसकी जो बॉर्डर है वो कंप्लीट करके फिर मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैंने मुद्दे की जो बॉर्डर है वो कंप्लीट कर ली है आर्म होल की, जो आप बाजू कहते हैं इसकी बॉर्डर मैंने कंप्लीट कर ली इस तरीके से। यहाँ पर मैंने उल्टी तरफ़ से काउंट करते हुए इसको आठ सिलाई बना ली है। ये आप देख सकते हो इस तरीके से। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। आठ सिलाई मैंने इसमें बना ली है। अब ये उल्टी साइड से नौवीं सिलाई मेरी जा रही है। यहाँ पर मैं इसको बाइंड ऑफ़ करूँगी, इसको बंद कर दूँगी। अगर आपको इसकी और थोड़ा चौड़ाई और चाहिए तो आप इसे अपने हिसाब से रख सकती है। मैंने इतना रखा है। मैं आपको अगर नाप के हिसाब से दिखाऊँ तो देखिए, लगभग एक इंच का ये मैंने बॉर्डर बनाया है। बाकी आप अपने हिसाब से इसे बना सकती है। अब मैं इसको बॉर्डर जो है बाइंड ऑफ़ करूँगी। बाइंड ऑफ़ इस तरीके से करनी है ताकि ये उबरा उबरा सा रहे। इस तरीके से मैं आपको दिखा देती हूँ। दूसरा बाजू मैंने तैयार करके रख दिया है। इस तरीके से उबरा उबरा रहे। इसके लिए हमें क्या करना है, देखिए पहला फंदा है, इसे हम बिना बुने उतार लेंगे ऐसे। इसको बिनना नहीं है हमें, ऐसे बिना बुने उतार लेंगे और ऊन आगे की तरफ़ लाएँगे इस तरीके से। ये जो उल्टा फंदा है, जब हम उल्टा फंदा बनाएँगे तो हमें ऊन आगे की तरफ़ लानी है। अब हम इस, ये जो बिना बुने हमने फंदे उतारे, इसको इस सिलाई में लेंगे ऐसे ऐसे लेंगे और ये दो फंदे जो है, इन दोनों को हम इस तरीके से उल्टा बना देंगे, दो का एक कर देंगे। और ये सीधा फंदा है तो ऊन हमारा पीछे की तरफ़ ले जाएँगे और इस वाले फंदे को इस सिलाई में लेंगे ऐसे और इन दोनों को हम ऐसे जो है पीछे की तरफ़ से सिलाई डालेंगे ऐसे। ये देखिए इस तरीके से दो फंदों को एक साथ लेनी है पीछे से। जब हम सीधी सीधा फंदा बनाएँगे तो इस तरीके से दो फंदों को एक साथ पीछे से सिलाई डालेंगे और इस तरीके से हम सीधा बना देंगे ऐसे। इस फंदे को ना ज़्यादा टाइट रखनी है आपको और ना ही ज़्यादा इसको ढीला रखनी है, नॉर्मल इस तरीके से रखनी है ताकि ये आसानी से खिंच जाए। फिर ऊन आगे की तरफ़ लाएँगे, इस वाले फंदे को इस सिलाई में लेंगे ऐसे और इन दोनों को जो उल्टा फंदा है और इस वाले फंदे को ऐसे लेंगे, दो का एक कर देंगे, ऊन पीछे की तरफ़ ले जाएँगे इस तरीके से। ये जो सीधा फंदा है इस फंदे को ऐसे लेंगे और इन दोनों को पीछे से इस तरीके से सिलाई डालेंगे, दो का एक कर देंगे ऐसे, ऊन आगे इस फंदे को इसमें लेंगे, इस तरीके से उल्टा बना देंगे दो का एक करते हुए, ऊन पीछे इस फंदे को इस सिलाई में लेंगे, पीछे से सिलाई डालेंगे, इसे सीधा बनाएँगे दो का एक करते हुए। इस तरीके से अगर हम वाइंड ऑफ़ करेंगे, ये जो चेन है, ये जो चोटी की तरह है, ये बहुत ही सुंदर और उभरा हुआ आएगी। ताक देखिए इस तरीके से, और हमारी जो बाजू की जो शेप है बहुत ही सुंदर लगेगी। हाफ़ जैकेट है इसलिए इस तरीके से उभरा हुआ रहना अच्छा लगता है। इन दोनों को एक साथ लेंगे, दो का एक कर देंगे, उन पीछे इस सिलाई में इसको लेंगे, दो का एक कर देंगे। इस तरीके से मैं पूरी सिलाई कंप्लीट कर लूँगी। देखिए फ्रेंड्स, मैंने लास्ट तक फंदे को इस तरीके से उतार ली है। अब ये जो उल्टा फंदा है इसको हम इस तरीके से दो का एक कर देंगे और इस वाले धागे को यहाँ पर कट कर देंगे।
और ये जो हमने फंदे इसमें से इसको ऐसे निकाल के गांठ लगा लेंगे। अब हम इसकी सिलाई करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, दोनों जो शोल्डर के फंदे हैं वो मैंने इस तरीके से बॉर्डर बना ली है। दोनों साइड सेम वैसे ही बनानी है जैसे मैंने आपको बताई है, उतना ही फंदे आपको दूसरे साइड के शोल्डर के लिए निकालने हैं। तो इस तरीके से बॉर्डर बनाने के बाद अब हम इसकी सिलाई करेंगे। ये जो उल्टी सीधी साइड है ये अंदर रहेगी और उल्टी साइड इस तरीके से हम पलट के एक साइड यहाँ से लेके, ये देखिए अगर आपने बॉर्डर में ज़्यादा फंदे डाल, बॉर्डर के फंदे डालते टाइम ज़्यादा धागा आपका बच जाता है तो आप इसको कट करके यहाँ से यहाँ तक सिलाई लगा लीजिए। तो ये देखिए ये जो शोल्डर हमने बनाई है, शोल्डर के बॉर्डर यहाँ से हम धागा लगा के सिलाई कर सकती है या फिर आप यहाँ से भी बॉर्डर से भी इसकी सिलाई कर सकती है। तो मैंने, मैं इसे इस तरीके से यहाँ से लेके यहाँ तक सिलाई कर लेती हूँ और एक्स्ट्रा जितने भी धागा होंगे आप उसको क्रोशिया से या सुई से अंदर डाल लीजिए, उसके बाद इसको कट कर दीजिए। तो मैं दोनों साइड पहले सिल लेती हूँ। सिलाई सिंपल है, आपको सुई में धागा डाल लेनी है और यहाँ से यहाँ तक सिलाई कर लेनी है, जैसे मैंने आपको गले की बॉर्डर में बताई है। तो इसको मैं पहले कंप्लीट कर लेती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, इसकी मैंने सिलाई कंप्लीट कर ली है। दोनों साइड से इसकी सिलाई हो चुकी है। ये इसकी फ्रंट साइड है और ये इसकी बैक साइड है। अब हम इसमें बटन्स लगाएंगे। बटन्स जो है आप अपने मन चाहे कोई भी इसमें लगा सकते हैं। मेरे पास जो है वो मैं इसमें लगा रही हूँ। बिल्कुल इसकी कलर मैचिंग है तो मैंने इस, इसी को इसमें लगाया है। तो पहले मैं बटन्स लगा के फिर मैं आपको इसकी फाइनल लुक दिखाती हूँ। बटन्स की थोड़ा सा जो है आपको ऐसे लगानी है, देखिए इस तरीके से। जहाँ पर हमने ये होल बनाई है इसको बिल्कुल बराबर हिस्से में इसको रखनी है ऐसे, और उसके बाद आपको इस तरीके से इसको बटन्स लगानी है। देखिए मेरा जो है इस तरीके से बटन पट्टी के ऊपर आपको इसको सेट करके रखनी है, दोनों के ऊपर एक दूसरे के ऊपर इस तरीके से। और यहाँ पर ये देखिए होल आ रही है तो हम यहाँ पर एक बटन लगाएंगे, फिर यहाँ पर एक होल है, यहाँ पर एक लगाएंगे, फिर यहाँ पर एक और यहाँ पर लास्ट यहाँ पर एक। तो इस तरीके से मैं बटन्स लगा के फिर मैं आपको फाइनल लुक दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये जैकेट बनके बिल्कुल रेडी है। देख सकते हैं आप, मैंने इसमें बटन्स भी लगा दी है। इस तरीके से मैं आपको नाप के भी दिखा देती हूँ इसकी पूरी लंबाई। देखिए शोल्डर से लेके बॉर्डर तक की जो लंबाई है लगभग चौदह इंच है इस तरीके से। और इसकी जो चौड़ाई है देखिए यहाँ से यहाँ तक दस इंच है। तो आप अपने हिसाब से अपने बच्चे के हेल्थ और हाइट के अनुसार इसको बना सकती है लंबा, और इसकी चौड़ाई आप अपने हिसाब से रख सकती है। ये इसकी फ्रंट साइड है और ये इसकी बैक साइड है इस तरीके से।
तो उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिएगा आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन के लिए। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए डिज़ाइन के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। दुआओं में याद रखिएगा। Thank you.